बीजिए मोझने कि पशल के और दोस्तों दोस्तों स्वरस्वती ओन-लाइन कोचिंग कलासेज में आपका स्वागत है दोस्तों आज का हमारा विश्य है गनिट और गनिट की सुर्वात हम नमें दाँगे करेंगे नंबर सिश्टम को सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि नंबर सिश्टम है क्या संख्या प्रति के अधीन कौन-कौन से नंबर आते हैं जिनका यूज आम तोर पर एक्जांस में किया जाता है तो दोस्तों हम शुरुआत करते हैं प्राकर संख्या या नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर एक, दो, तीन, चार, पाँच, dunno, अनन तक यानि वेसन में 0 समिलित नहीं है वे आती है इसमें सभी दनात्मक संख्याई आती है दोस्तों इस चीज़ का हमें विशेच ध्यान रखना है कि इसमें सिर्फ और शिर्फ दनात्मक संख्याई आती है और यह स्टार्ट एक से होती है जीरो से नहीं दूसरा नंबर है हमारा पूरण संक्या पूरण संक्या या हॉल नंबर जो 0 से स्टार्ट होता है और इसमें भी सबी दिनात्मक संक्या आती है यानी इसमें 0 से सुरू होकर सभी धनात्मत संख्याय आती है इन दोनों का हमें विशे इस रुप से ध्यान रखना है कि प्राकर संख्या किसे कहते हैं और पूरण संख्या किसे कहते हैं इसके बाद में आता है दोस्तों सम संख्या सम संक्या 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 अर्थात जिसमें 2 का पूरा-पूरा भाग चला जाए यानि वह संक्या जिसमें 2 का पूर्ण रूप से भाग चला जाए या पूर्ण रूप से विवाजित हो जाए वह सम संक्या क्या लाती है इसके बाद आती है दोस्तो विसम संख्या जो दो से पूर्ण रूम से विवाजित ना हो एक, तीन, पांच, साथ, नो, ग्यारा, तेरा, एक्सेक्टर, एक्सेक्टर ये संख्याई हैं विसम संख्या इसके बाद संख्या में एक नहीं आता है आप इसकी डेफिनिसन इस तरीके से बना सकते हो या एक को छोड़ कर वे सबी संख्याई हैं जो केवल एक या स्वेम से विवाजित हो वे संख्याई एक बाद संख्या के अधीन आती है इन में कौन-कौन सी होगी दो, ती, पांच, साथ, ग्यारा, तेरा, सत्रा, उन्नीस, तेईस, एक सेक्टा, एक सेक्टा त्यान रखने वाली बात यह है कि इन संख्याई में स्वेम को छोड़ कर और किसी से भाग नहीं जाता जैसे दो, दो का ही भाग जाएगा तीन में तीन का ही जाएगा, पांच में पांच का ही जाएगा, साथ में साथ का ही जाएगा, ग्यारा में ग्यारा का ही जाएगा अब हम बात करते हैं दोस्तों, इन पर स्वाल कैसे बनेगा, या क्युस्टन किस टाइप में होगा, या इनको हमें हल किस परकार करना है जैसे यहां हम सबसे पहले कुछ formula के बात करेंगे जैसे पर्थम N प्राकर संख्याओं का योग इसका formula होता है N bracket N plus 1 बटा 2 यहां N क्या है? N वह संख्या है जिनका योग निकालना है लेकिन हमें यहां ध्यान रखना है कि यह formula सिरफ पर्थम पर ही लागू होगा यानि यह सुरुवात एक से होनी जाइए एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ, आथ, तो continuously और फर्स से स्टार्ट होगा यह अब इस पर बेस्ट क्यूशन के हम बात करते हैं जैसे पहला क्यूशन है कि पर्थम 10 प्राकर संख्याओं का योग याद कीजिए पर्थम 10 प्राकर संख्याओं का योग, यहाँ N, N क्या है अपने पास, 10 तो formula क्या है, N, N प्लस 1 बटे 2, यहाँ N की value रखो, 10, 10 प्लस 1 बटे 2 यानि 10 कुना 11 बटे 2, या आपका answer आएगा, 55 अब इसको दूसरे system, दूसरा question से हमारे पास के पर्थम 10 पूर्ण संख्याओं का योग याद कीजिए अब यहाँ ध्यान रखिए, पहले स्वाल और दूसरे स्वाल में नंबर change हो गया है, पहले स्वाल में था हमारे पास में प्राकर संख्या, जबकि दूसरे स्वाल में हैं पूरन संख्या और अब हमने कुछ देर पहले बात की थी कि प्राकर संख्याओं वे संख्याओं होती है जो एक से सुरू हो और सभी दनात्मिक संख्याओं इसमें इंक्लूड होती है और पूरन संख्याओं 0 से श्टार्ट होती है तो हमें इसमें 0 भी count करना पड़ेगा अब 10 पूरन संख्याओं कहा होगी आप count करिए 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अब आपको पता लगा कि 9 पर 10 संख्याओं पूर्ण हो गई 0 भी include करना पड़ेगा हाला कि उसका कोई method नहीं है लेकिन starting कहा से 0 से इसलिए 0 भी एक number पर आएगा ठीक है तो अभी हमारे पास कुल संख्याओं कितनी है 9 है तो इस formula में n की जगे हमें क्या रखना पड़ेगा 9 रखना पड़ेगा 9 put किया 9, 9 plus 1, 10 बट्या 2 अंसर आएगा 45 अब आप देखिए पर्थम answer हो जित्ती answer में answer है क्योंकि पर्थम answer में 10 include था यहां 10 include नहीं है अब हम दोस्तों अपने दूसरे formula की तरफ चलते है पर्थम N प्राकर संख्याओं के वर्गों का योग यहां ध्यान रख रहा है कि वर्गों का योग इतना समय नहीं होता किसी भी exam में इसलिए इसके direct formula का यूज करेंगे जो formula इस परकार है N bracket N plus 1 bracket close second bracket 2 N plus 1 bracket close बटा 6 इस formula को हमें याद रखना पड़ेगा देखो formula याद करने में हमें अपना effort लगाना पड़ता है formula याद करने के लिए हमें practice करनी पड़ती है लेकिन सवाल याद करने की जूरूद नहीं होती यही तो गनित की खाशियत है हमें math में सिरफ formula याद करने पड़ते है उसके base पर कोई भी सवाल आ जाए आप उसको हल कर सकते हो बस language समझना पड़ेगा के वह सवाल में पूछ क्या रहा है चलो दोस्तों जादा समय ना लेते हुए हम तीसरे formula पर चलते हैं तीसरा formula है पर्थम and प्राकर्च संख्याओं के घनों का योग अब घन किसे कहते हैं घन होता है क्यूब यानि अभी अगर इसी सवाल अगर इस पर कोई सवाल हम दें के पर्थम दस प्राकर्च संख्याओं के घनों का योग क्या होगा तो आप क्या करोगे एक की क्यूब प्लस दो की क्यूब प्लस तीन की क्यूब प्लस चार की क्यूब प्लस पांच की क्यूब इस तरीके से आप cube निकालेंगे उसके बाद में आप उसको जोड़ोगे बहुत लंबा स्वाल बन जाएगा दोस्तों बहुत lengthy जो math में महारत आसिल कर चुके हैं जिनको जिनकी calculation power बहुत अच्छी है उन्हें भी करने में time लगेगा अगर उन्हें formula नहीं आता तो तो इसका formula क्या है direct use किरना है पर्थम formula की square करना है पर्थम formula था n, n plus 1 बटे 2 यहीं यहाँ है बस इसकी whole square करना है n, n plus 1 बटे 2 और इसकी whole square और आपका नया formula त्यार है अब दोस्तों इस स्वाल को देखिए पर्थम 5 प्राकर संख्याओं के वर्गों वे गनों का योग याद कीजिए इस स्वाल को वो पलट के भी दे सकता था के गनों वे वर्गों का अंतर याद कीजिए या वो कह देता के वर्ग गन से कितने अधिक है इस टाइप में language का फरक होता है लेंग्विज वो कुछ भी दे सकता है तो वर्गों और गनों का योग मैं अलग-अलग करके बता रहा हूँ एक इस स्वाल में सबसे पहले पर्थम 5 प्राकर संख्याओं के वर्गों का योग फॉर्मूला है हमारे पास N, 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 1, 2, N, प्लस, 1, बटा 6 अब आपको N की जगे कितना पूट करना है 5 5, 5, 5 प्लस, 1, 5 गुना 2 प्लस, 1, बटा 6 इसका जब आप इसको सिंप्लिफाई करोगे तो इसका आंसर आएगा 55 आप करके भी देख सकते हैं दोस्तो नेक्स था गनों का योग गनों की योग का फॉर्मुला था N, N, प्लस, 1, बटे 2 और इसकी होल स्केर N की जगे 5 था N प्लस, 1 किया यानि 6 5 इंटू 6, 30, 30, बटा 2 यानि 15 और 15 की स्केर होती है 225 दोस्तो इन फॉर्मुलों को यूज करके आप बड़े से बड़े स्वाल को चोटे स्वालों में यानि चोटे हल में उसको convert कर सकते हो देखे सिंपल सी बात है कोई भी exam होता है वो divide होता है time में आप कोई भी exam उठाओगे एक गंटा, दो गंटा, डेड़ गंटा अलग अलग आपको time period मिलता है अब अगर उस time का use अगर सिरफ आप math करने में ही लगाओगे तो आप अगले स्वाल नहीं कर पाओगे lengthy way से करना कोई बूरी बात नहीं है लेकिन lengthy way से हम सिरफ और सिरफ दसवी, बारवी तक कर सकते हैं उसके बाद में short tricks पे आना ही पड़ता है और ये short trick नहीं है ये उसका एक formula है मैं अभी तक किसी भी तरीके का कोई short trick यूज नहीं किया हाला कि इनको करने के और भी कई सारे तरीके है लेकिन हमें सुरुवात basic से करनी है दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो आगे share करना अगर पसंद ना आए तो comment box में comment करना next वीडियो में मैं इससे आगे के कुछ formula लेके आऊँगा उन पर basicution लेके आऊँगा और क्यूस्चनों को कैसे गुमाया जाता है वो भी बताने की कोशिश करूँगा धन्यवाद